Test cricket में पाकिस्तान के दिग्गज बल्लेबाज बाबर आजम का खराब फॉर्म जारी है। आज तीन जनवरी से शुरू हुए सिडनी टेस्ट में भी वह अपनी टीम के लिए कुछ खास नहीं कर सके। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ तीन मैचों की टेस्ट सीरीज के इस आखिरी मुकाबले की पहली पारी में वह महज 26 रन बनाकर पवेलियन लौट गए। उन्हें इस बार भी पैट कमिंस ने ही पवेलियन भेजा। बाबर आजम ऐसे वक्त में आउट हुए जब पाकिस्तान टीम को उनके पिच पर खड़े रहने की बहुत ज्यादा जरूरत थी। दोनों सलामी बल्लेबाजों के बिना खाता खोले आउट होने के बाद जब बाबर और शान मसूद पिच पर आंखें जमा चुके थे, तब इस पूर्व कप्तान ने अपना विकेट गंवाया। बाबर के आउट होते ही सोशल मीडिया पर एक बार फिर उनकी ट्रोलिंग शुरू हो गई है। दरअसल बाबर आजम को Test cricket में अर्धशतक लगाए एक साल से ज्यादा वक्त बीत चुका है। पिछले साल यानी 2023 में वह एक बार भी 50 रन के आंकड़े तक नहीं पहुंच पाए हैं। साल 2023 में बाबर ने पांच टेस्ट मैच खेले। यहाँ नौ पारियों में उन्होंने महज बाईस दशमलव छह छह की औसत से 204 रन बनाए। इस दौरान उनका सर्वोच्च स्कोर 41 रन रहा। अब उनकी 2024 की शुरुआत भी इसी तरह की हुई है। बाबर की पिछली पांच पारियों को ही देखें तो वह 21, 14, 1, 41 और 26 रन के सस्ते स्कोर पर पवेलियन लौटते रहे हैं। उनकी यह पांचों पारियां ऑस्ट्रेलिया दौरे पर खेली जा रही तीन मैचों के टेस्ट सीरीज के दौरान की हैं। बाबर के इन हालिया आंकड़ों से समझा जा सकता है कि वह रेड बॉल गेम में कितनी बुरी तरह से फ्लॉप हो रहे हैं। बाबर यूं तो Test cricket बहुत अच्छा खेलते हैं। Test cricket में वह 4000 रन के आंकड़े के करीब हैं। यहाँ उनका बल्लेबाजी औसत भी 45 से ज्यादा रहा है। हालांकि पिछला एक साल उनके लिए इस फॉर्मेट में बुरे सपने की तरह रहा है।